हेलो पैरे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी I hope की सभी अच्छे होंगे बच्चों आज की इस वीडियो में हम कक्षा 3 के विशागणित का रिविजन करेंगे तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सस्क्राइब कर ले ताकि आपको आने वाले वीडियो के नौटिफिकेशन मिलते रहें तो शुरू करते हैं फर्स्ट है सही विकल्ब का चुनाग कीजिए फर्स्ट है 16 प्लस 5 16 और 5 को प्लस करेंगे कितना होगा 21 तो बच्चे हाँ पर option है 17, 29, 108 तो इसके second option पर सही का निसान लगाएंगे नेक्स्ट है 40 प्लस बच्चो 40 में कितना हम प्लस करेंगे हमारा answer 48 हो जाए तो बच्चो इसमें हम प्लस करेंगे 8 इसके second option पर सही का निसान लगाएंगे नेक्स्ट है एक माचिस की डिब्बी के कितने कौने होते हैं तो बच्चो कितने कौने होते हैं 0, 8, 6, 2 तो इसके कौने होते हैं बच्चो 8 इसके second option पर सही का निसान लगाएंगे next है 100, 150, 200 तो इसमें कितने हर बार प्लस हुए है 50 तो बच्चो 200 में हम 50 और प्लस करेंगे कितना हो जाएगा बच्चों है बच्चों यहां पर 133, 127, 126 और 132 तो बच्चों हम 125 में 8 प्लस कर देंगे तो कितना होना चाहिए 8 और 5 कितने होते हैं 13, 3, carry 1 2 और 1 यह कितना हुआ 3 और यह कितना हुआ 1 तो कितना answer हुआ 133 तो बच्चों इसके first option पर सही का निसान लगाएंगे Next है सही यह गलत बताईए 901 के एकदम बाद 902 आता है तो बच्चों हाँ यह सही है 3 अंकों की सबसे छोटी संख्या 999 है तो बच्चों गलत है 3 अंकों की सबसे छोटी संख्या कितनी होती है 100 30 में से 8 गटाने पर 26 में 23 जोड़ने पर 69 आता है तो बच्चों यह भी गलत है यदि हम 26 में 23 जोड़ेंगे तो कितना होगा 6 और 39 2 और 2 4 तो बच्चों आंसर आना चाहिए और अंचार यहाँ पर है 99 तो बच्चों गलत है Next है तितली की आकरती एक सममित आकरती है तो बच्चों हाँ तितली की जो आकरती है वो सममित है क्योंकि यदि हम उसे मिरर के सामने लगाते है तो बच्चों वो क्या बनाएगी एक मिरर इमेज पूरी बनाएगी अब बच्चों निमने लिखे प्रशनों के उत्तर दीजिए तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या लिखिए तो तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या होती है 999 मैं 461, 490, 449, 442 में से एक हूँ और 440 सथा 460 के बीच आता हूँ मैं कौन हूँ तो बच्चो 440 और 460 के बीच में देखें यहाँ पर कौन सा नंबर आता है तो बच्चों यहाँ पर है यह 461 है, यह भी नहीं आता यह है 490, इसे भी बच्चों कार दीजिए यह भी नहीं आता और 442 यह भी नहीं तो कितना बच्चा? 448 तो बच्चों यहाँ पर लिखेंगे 449 440 और 407 के बीच में आता है बानमे में क्या जोड़े कि उत्तर 100 हो जाए तो बानमे में हम कितना जोड़ेंगे 8 तो हमारा अंसर 100 हो जाएगा नेक्स्ट है अंक 3, 5, 0, 9, 1 का प्रियोग करते हुए दो अंकों की छोटी से छोटी संख्या लिखे तो बच्चों यंकों में से हम दो अंकों का प्रियोग करके छोटी सी छोटी संख्या बनेगी 10 नेक्स्ट है 42 और 47 का योग ज्याद कीजिए तो बच्चों 42 और 47 को हम प्लस कर लेंगे 7 और 2 कितने होते हैं 9, 4 और 4 8, तो कितना हुआ 89 तो यहाँ पर लिखेंगे 89 अब बच्चों जादूई तालिकाओं को इस प्रकार पूरी कीजिए कि 11 से 19 तक की संख्याओं का प्रियोग करके सभी तरफ से योग करने पर 45 आए तो बच्चों यहाँ पर है 18 और 14 18 और 14 को हम प्लस कर लेंगे कितना आएगा 8 4 12 का 2 carry 1 1 और 1 2 और 1 3 तो बच्चों यह आंसर है 32 अब 32 को हम कितने में से 45 में से माइनस कर देंगे 5 में से 2 माइनस किया कितना बच्चा 3 4 में से 3 माइनस किया 1 इतमींस यहाँ पर क्या फिल करेंगे 13 अब बच्चों हमें आंसर चाहिए इस रो का भी 45 तो हम 45 में से इसे माइनस करेंगे 5 में से हम 6 माइनस नहीं कर सकते तो यहां से एक बोरो ले लेंगे 15 में से 6 माइनस किया तो कितना बच्चा 9 यहां पर कितने रह गए 3 3 में से 2 माइनस किया तो कितने बच्चे 1 इट मींज 19, यहां पर लिखेंगे 19, अब बच्चो ऐसे ही, यहां पर है 16 और यहां है 12, अब इसे प्लस कर लेंगे 6 और 2, 8, यहां पर है 1 और 1, 2, तो कितना अंसर हुआ 28, अब 28 को 45 में से हम माइनस कर देंगे, यहां पर फिर से बच्चो 5 छोटा है, 8 को माइनस नहीं कर सकत यहां से एक बोरो ले लेंगे, 15 में से हम 8 माइनस करेंगे, कितने बच्चे 7, यहां पर कितने रएगे 3, 3 में से 2 माइनस किया, तो कितने बच्चे 1, कितना बच्चा 17, यहां पर फिल करेंगे 17, अब बच्चो ऐसे ही, यहां पर है 18 और यहां है 16, इन्हें प्लस कर लेंगे आठ और 6, कितने होते हैं? 14, 1 और 1, 2 और 1 हासिल का 3, तो कितने हो गए? 34, यानि कि 34 अब बच्चो 34 को 45 में हम माइनस करेंगे, तो कितना बचेगा? 5 में से 4 माइनस किया, 1 4 में से 3 माइनस किया, 1 तो आंसर कितना है? 11, तो यहां पर लिखेंगे 11 तो बच्चो अब जो है इसका योग कितना हुआ 45 ऐसे ही बच्चो इसका योग कितना हुआ ये भी 45 हुआ इसका भी योग कितना हो गया 45 और बच्चो इसका भी योग कितना हो गया 45 अब बच्चो आप इसे इस तरीके से प्लस कर सकते हैं यदि हम इने प्लस करेंगे तो कित संख्याएं हैं 10 12 13 20 21 23 31 32 अब बच्चो कोश्यन आंग 310 का एक बार प्रियोग करते हुए तीन अंगों की सभी संभव संख्याएं लिखे तो बच्चो तीन अंगों की सभी संभव संख्याएं हैं 103 130 301 और 310 बच्चो यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सेर करना न भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब करें थैंक यू